जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आज जानते हैं कि आखिर किन लोगों को भूल करके भी नहीं खिलाना चाहिए kabutaron ko dana, पुण्य की जगह मिलने लगेंगे अशुभ परिणाम। जी हाँ, कई लोगों को पक्षियों को दाना डालना बहुत पसंद होता है, खास करके लोग kabutaron ko dana खिलाते हैं। हालांकि हर किसी को kabutaron ko dana नहीं खिलाना चाहिए, इसके अशुभ परिणाम भी मिल सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की इंपॉर्टेंट वीडियोस, इंपॉर्टेंट जानकारियाँ मिलती रहती हैं। खुशहाल ज़िंदगी के लिए लोग विभिन्न तरीके के उपाय करते हैं। इसके लिए ज्योतिष शास्त्र में भी कई तरीके के उपाय बताए गए हैं। इनमें से एक बहुत इम्पॉर्टेंट उपाय है kabutaron ko dana डालना। कुछ लोग मन की शांति के लिए ऐसा करते हैं या फिर कुछ लोग पक्षी प्रेमी होने के चलते kabutaron ko dana डालते हैं। तो कुछ उपाय के तौर पर ऐसा करते हैं। वैसे तो kabutaron ko dana डालना बेहद ही शुभ माना जाता है। हालांकि ज्योतिष शास्त्र की अगर हम बात करें तो उसके हिसाब से कुछ लोगों को ऐसा करने से बचना चाहिए, वरना शुभ की जगह अशुभ फल मिलने लगते हैं। आइए जानते हैं कि किन लोगों को kabutaron ko dana नहीं डालना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं राहु और बुध के मेल की। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु का जो संबंध है वो छत से बताया गया है। वहीं बुध ग्रह के उपाय के तौर पर kabutaron ko dana खिलाया जाता है। लेकिन जब किसी इंसान की कुंडली में राहु और बुध का मेल होता है तो ऐसे लोगों को अपनी छत पर Kabutar ko dana नहीं डालना चाहिए। इससे मानसिक स्थिति खराब हो सकती है, मानसिक अशांति फैल सकती है। दूसरी बात करते हैं, वहीं जब kabutaron को छत पर दाना डाला जाता है तो वो छत गंदा कर देते हैं। अब जबकि राहु का जो संबंध है वो छत से है, तो छत गंदा होने से राहु दूषित हो जाता है। ऐसे में जो छत पर दाना डालते हैं उनका प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगता है। तो आप इस बात का भी ध्यान रखें। तीसरे फायदे की बात करते हैं कि फायदे क्या हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार kabutaron ko dana डालने से भगवान प्रसन्न होते हैं। घर में kabutaron ko dana खिलाने से घर की जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा है वो बाहर चली जाती है और सुख शांति बनी रहती है। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और इंसान को धन लाभ होता है। कहते हैं कि जब कोई इंसान kabutaron ko dana डालता है तो वो एक तरीके से ईश्वर का काम कर रहा होता है। kabutaron को जब आप अपने घर के अंदर दाना खिलाते हैं तो इसका अर्थ है कि घर के अंदर सुख और शांति आती है। घर के अंदर कबूतर दाना चुगने आते हैं तो आपके ऊपर धन की वर्षा होती है। जैसा कि मैंने कहा कि kabutaron ko dana खिलाने से घर के अंदर की जो सकारात्मक ऊर्जा है वो बढ़ जाती है और घर के अंदर की नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। तो जिन लोगों की कुंडली में राहु और बुध का मेल नहीं है उन लोगों को kabutaron को खाना ज़रूर से खिलाना चाहिए, उनको दाना ज़रूर से डालना चाहिए। ये उनके लिए बेहद ही शुभ होता है। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।